Hello everyone, welcome to our YouTube preparation channel. दोस्तों मैं rubel और मैं आज आप सबके सामने जो क्लास में mock test हुआ था, सो इसका कुछ झलकी हम कह सकते हैं, कुछ क्वेश्चन मैं लेके आया हूँ। सो आप लोग पूरा वीडियो एंड तक देखना और देखिए ये क्वेश्चंस बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा अपकमिंग जो Assam direct recruitment exam 2023, साथ ही साथ दूसरे कॉम्पिटिटिव एग्जाम जो Assam में हेल्ड होगा, Assam लेवल या कह सकते हैं जो नेशनल लेवल पे होगा, सो उसके लिए ये क्वेश्चंस बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। सो आप लोग ध्यान से इस वीडियो को देखना और इस चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिए। और देखिए online classes शुरू हो गए for Assam direct recruitment exam 2023। अगर आप लोग मतलब चाहते हैं online class करना, अगर चाहते हो जिससे आपको फ़ायदा होगा, सो करने के लिए आप लोगों को only 200 rupees monthly fees pay करना होगा थ्रू upi यानी फ़ोनपे, जीपे या पेटीएम से। 9101467653 इस नंबर पे पे करके इसका screenshot मेरे watsaap नंबर पे भेज देना। मेरा watsaap नंबर है 9101467653, ताकि मैं आपको ग्रुप में ऐड कर सकूँ। सो देखिए जो इंपॉर्टेंट चीज़ें आज डिस्कस करेंगे वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है, क्योंकि इस टाइप का क्वेश्चन एग्जाम में आता है। आ, सो ये mock test है, आ, आप लोग पूरा वीडियो एंड तक देखना और जल्दी से जल्दी मेरा तो ये कहना है आप लोग online class ज्वाइन कर लो। आज भी मैथ्स का क्लास होगा, सो अगर ज्वाइन करना है तो आप लोग जल्दी से जल्दी ज्वाइन कर लो। Number one question, dash is the synonym of denial. So denial का जो सिनोनिम यानी सिमिलर मीनिंग कौन सा है? Option A rejection, option B acceptance, option C thoughtful, option D pretend. So कौन सा राइट आंसर होगा डिनायल का? डिनायल मतलब किसी चीज़ को रिजेक्ट करना। सो इसमें जो राइट आंसर होगा वो है ऑप्शन ए यानी रिजेक्शन। याद रखना एक्सेप्टेंस नहीं होगा, थॉटफुल भी नहीं होगा, प्रिटेंड भी नहीं होगा। प्रिटेंड मतलब जो नहीं है उसका बहाना करना, ठीक है, प्रिटेंड करना। थॉटफुल तो चिंतादायक कह सकते हैं। एक्सेप्टेंस मतलब कुछ भी एक्सेप्ट करना, रिजेक्शन इसका राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर टू, एंटोनिम यानी कह सकते हैं ऑपोजिट मीनिंग। कंपलसरी का जो एंटोनिम कौन सा है? Option A voluntary, option B permissible, option C absolutely, option D happily. कौन सा राइट आंसर होगा? इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन ए यानी वॉलेंटरीली। कंपलसरी मतलब आपको, आपके ऊपर कंपल्सन है, ये करना ही होगा। वॉलेंटरी मतलब खुद की इच्छा से करना। याद रखना इसमें ऑपोजिट बोला गया। परमिसेबल मतलब क्या है? जो जायज़ चीज़ें हैं इसे परमिसेबल कहेंगे। सो ये राइट आंसर नहीं होगा। एब्सोल्युटली मतलब बिल्कुल, जो कुछ एब्सोल्यूट है, सो ये भी इसमें फिट नहीं आ रहा है। ऑप्शन डी जो है हैप्पीली, ये भी नहीं आ रहा है, क्योंकि हैप्पीली मतलब आ, खुश रहना। सो इसमें जो राइट आंसर होगा जो एंटोनिम है कंपलसरी का वो है वॉलेंटरीली। याद रखना। Question number three, dash is the synonym of futile. Futile का सिनोनिम कौन सा है? फ्यूटाइल मतलब व्यर्थ कह सकते हैं, अनसक्सेसफुल भी हो सकता है। सिनोनिम क्या है? देखो possible, impossible, probable, interesting. So इसमें जो राइट आंसर होगा वो है ऑप्शन बी यानी इम्पॉसिबल। फ्यूटाइल मतलब व्यर्थ, व्यर्थ मतलब क्या है? इम्पॉसिबल, ये होगा नहीं।
Question number four, the antonym. देखिए the antonym of reveal, reveal मतलब कुछ खुलासा करना। Option A disclose, option B tell, option C hide, option D show. इसका जो राइट आंसर होगा रिवील मतलब खुलासा करना, सो राइट आंसर होगा आ, कौन सा होगा? देखो डिस्क्लोज करना, याद रखना डिस्क्लोज मतलब खोलना, क्लोज मतलब बंद, डिस्क्लोज मतलब खोलना, याद रखना। टेल तो नहीं होगा, हाइड, सॉरी रिवील जो है इसका एंटोनिम सिनोनिम होने से कह सकते हैं हम लोग डिस्क्लोज करना, इसमें एंटोनिम बोल रहे हैं। सो एंटोनिम मतलब ऑपोजिट मीनिंग, इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी यानी हाइड। सो वैसे ही जैसे मैंने अभी मतलब एंटोनिम की जगह सिनोनिम बोल दिया था, तो आप लोग एग्जाम में मतलब ऐसा मत करना, एग्जाम में थोड़ा देखना, ठीक है। और जो O M R sheet fill up करने के टाइम तो बहुत मतलब ख्याल रखना आप लोग। एंटोनिम ऑफ रिवील का मीनिंग क्या है? रिवील मतलब कुछ खुलासा करना, और एंटोनिम इसका अपोजिट क्या होगा? हाइड यानी छुपाना। क्वेश्चन नंबर फाइव जो कि आज का लास्ट क्वेश्चन है, dash is the synonym of the ambitious. Ambitious का जो सिनोनिम कौन सा है? प्रॉब्लमेटिक, ये तो नहीं होगा, प्रॉब्लम नहीं। काइंड मतलब दयावान कह सकते हैं, ये भी नहीं होगा। ऑप्शन सी डिटरमाइंड, ये होगा। डिटरमाइंड मतलब किसी चीज़ के लिए डिटरमाइंड यानी एम्बिशियस। इधर देखो हार्ड वर्किंग, ये भी नहीं है, ठीक है। हार्ड वर्किंग तो करना पड़ेगा, दिस इज़ अ प्रोसेस, ठीक है। एम्बिशियस का कह सकते हैं ये सब एक वे है हार्ड वर्किंग, बट इसका जो राइट आंसर होगा वो है ऑप्शन सी यानी डिटरमाइंड। आज के लिए इतना ही, थैंक यू सो मच. आप लोग इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करो, online class ज्वाइन कर लो, और देखो अभी से आप लोग देखना शुरू कर दो वीडियो, क्योंकि मैं आपको मतलब ऐसे ही बोल रहा हूँ, बाद में बहुत ज़्यादा पछताओगे कि मतलब एकदम लास्ट में जब प्रिपरेशन शुरू करोगे तब बहुत सारे लोग आपसे आगे चले जाएंगे। तो ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो देखो और online class ज्वाइन कर लो मेरा। Thank you.